बिस्मिलाही रह्मानिरहीम असलामलेकूम योट्यूब फ्रेंड जी फ्रेंड्स आज मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए डेस्ट डिजाइनिंग की बजाए जो सोफा कुशन होते हैं उनका जो डिजाइन है लेकर आई हूँ के मोती होते हैं साइज में बड़े लेकर तो यह लगा के इंतहाई खुबसरा जो है यह कुशन का यह डिजाइन बनाया था और वैसे तो बजार से हर तरह की चीज मिल जाते हैं लेकिन जो घर में आप लोग चीज बनाते हैं वह एक तो खुबसरत और यूनीक होती है दूसरा कि आप बहुत कम बजट में इंतहाई जो है खुबसरत जो अपने ड्राइं रूम की जो सैटिंग है वो इन कुशन की मदद से यह कर सकती है तो यह देखें इस तरह यह मैंने सेंटर में यह मोती लगाए थे तो इधर इस वीडियो में आप लोग को इस सोफा कुश के अलावा जो कुशन का साइज है वो भी मैं अपनों को बताऊंगी इधर मैंने जो फैबरिक है यह मैंने 12 इंच तक चुडाई में लेते हुए यानि के एक फुट 12 बाइ 12 इंची तक यह फैबरिक लेते हुए तो इसके अंदर रूई बरी थी और इस साइज का जो कुशन होता है बिलकुल मनासब होता है ना तो ज्यादा बड़ा होता है और ना ही छोटा होता है और हर तरह के हर साइज के सोफे के लिए यह बैटर है तो जैसा कि यह 12 इंची तक था जो यह कुशन हमारा लेकिन इसका जो कवर है वो मैं 14 इंच तक जो इसका फैबरिक 14 बाइ 14 इं कुशन का कवर है ना तो ज्यादा बड़ा होगा और ना ही छोटा होगा और यह 14 से तकरीबन हाफ इंग थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही है तो यह 14 बाइ 14 इंचीज तक का सक्वेर लेते हुए तो इस तरह यह फोल्ड करके यह मैंने प्रेस के साथ यह इधर मारक यह बना लिए है तो जी फ्रेंड्स अगर आप लोग फर्स्टाइ मेरे चैनल पर तश्रीफ लाएं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि मैं जो बहुत ही मुश्किल और कंप्लीकेटिड ड्रेस डिजाइनिंग होती है उनके बहुत ही सिंपल एजी वे में जो टॉट् आपडलोड करते हूं तो इसी तरह ये कंट्रासिंग फैब्रीक की कटिंग करते होगे अलेrand ऑफ इनको ये pasta सेट करते होगे तो अब इसकी जो हैे सेंटर से इस लाइट लगा लेंगвой तो अनकर नहीं के बाद है आप मैं ने सेंटर पर ये मैंने बैस लगाल को तांके जो यह स्टिच है, अच्छे से यह बैठ शेए, तो आप जैसा है कि आम तोर पर जो फुशन होता है, उसके फाइफ पीस जो होते हैं, तो यह मैंने फाइफ पीस इस तरह यह तियार कर लिये था, इसके बाद जो है, यह मैंने जो है स्किन गोर्डन कलर का यह फैबरिक लिए है और इसको यह प्रेस लगा कि इसकी तह लगा के यह मैंने प्रेस लगा लिए तांके जो जो जाहर है यह सिलर का यह अच्छे से यह सेट ओड़े यह बैठ चाए तो अब इदर मेहरोन कलर के सरकल की सदी के रिप्धा कट कर के लिए था में इदर सीरकल को ओदन बता तो इस आपको नहीं ही छोटा तो इस महीरिंग के अंदर किचन में अगर आप लोग जाएं तो किसी भी डबे का जो ढखन है यहां कोई प्लेट है वह आप ले सकती है सेवन इचीज के जो है जिसका राउंड हो सेवन इचीज तक तो यह इसी तरह बिल्गुल सर्कल में यह कट करते हुए तो यहकि वकत में यह शानन है न्दर करके यह में अधे काफ कर ले अब इनिक जो है यह मेर बनाऊंगी और यह जयसे कि अ बहुत ही खुब्सरत जो है ये flowers एक तो वैसे तो मुटलिफ डिजाइन के इस टाइल के flowers बनते हैं लेकिन ये वह वाला जो style ये design था ये मुझे अच्छा लगा था एक तो ये बनाने में भी बहुत ही easy था और दूसरा के इसकी जो look थी वह बड़ी प्यारी ये बनने के बाद तो यह जैसा कि हाफ इंच तक जो है यह मैं छोड़ते होए तो यह मैं बड़े-बड़े जो है सुई के यह स्टिच लेयरिंग और इस दुरां जो है सुई का जो दागा आपने डबल डालना है और यह जहां से स्टिच लगाने स्टार्ट किये थे जब वहां पर आने के बाद यह मैंने जो इसका रैशीज वाला पार्ट है जो राफ था वो मैंने फिंगर के साथ अंदर की तरफ करते हुए तो यह स्थागे को यह खैंच लिया है और यह देखें कितना नीट और फिनिशिंग के साथ यह तियार हो गया है तो अब इसकी शेप को अच्छे से बिल्कुल सेट करते हुए मजीद जो यह मैंने दो तीन स्टिचीज यह बिल्कुल सेट करते हुए तो इस मैथड से देखें कितनी फिनिशिंग के साथ यह फिलावर यह तियार हो गया है और सेम इसी मैथड से जो बाकी फिलावर्स हैं वो भी मैंने तियार कर लिये थे और तियार करने के बाद अब इस तरह यह फिलावर्स इनको इस तरह यह सेट करते हुए यह मैंने सुई के साथ सेंडर में यह एक एक मोती लगा के जैसे कि आप लोगों ने देखे हैं कि यह seven flowers ये एक कुशन पे ये लगे थे तो ये मैंने सुई के साथ ये इस तरह मोती लगाते हुए ये इनको ये लगा लिया था ये देखें ये लगने के बाद इस तरह ये कुछ इसकी लुक आई है और ये इनको आपस में भी इस तरह ये एक एक स्टिच लगाया है जोड़ा है त अच्छा अब इसकी जो बैक साइड है वो हमने कट करनी है अगर आपने जिप यूज करनी है तो 14 की बजाए आप 16 इंची ये लेंगे लेकिन इदर मैंने जो है टीच बटन लगाने है तो ये मैंने 17 इंची तक जो है ये मजीज जो है चुड़ाई में फैब्रिक लिया और ये मार्क बनने के बाद जो इसकी कटिंग है वो ये असानी से हो और जैसे कि देखने एक सी बैक साइड है ये मैंने एक ज्यादा रखिया दूसरी कम रखिया है क्योंकि अगर इस टाइप पे अगर सेंटर में बनाते है तो कुशन जो है ये कवर चड़ाने में जरा ये मैं यू-एच्यू के साथ अब ये स्टिच लगाने के बाद में को आपस में जोइन कर लिया है और बाद में इस पार्ट को जो उपर वाला है इसको इस तरह ये पिन अप करने के बाद इसकी चाफ जो जो चारो साइड पे ये मैं स्टिच लगा लूँगी तो जी ये देखें स्टिच लगाने के बाद अब इसको ये मैंने इस तरह ये सीधा कर लिया और यहां पे ये मैं दो टीच बटन लगा दूँगी और ये स्टिच लगने के बाद अब इसकी ये कुशन की फाइनल लुक है और देखें कितना खुबसरत कितना जबरदस्ट जो जो यह लग रहे हैं तो यह इसी तरह जो बाकी के पीसिस हैं वो भी मैंने त्यार कर ली हैं और यह जब मैंने ड्राइं रूम में ये कुशन डाले थे तो येकीन ही नहीं आप अप्रू ल än कुर से कि शॉतरत ड़ले थे तो एक तो यह स्टाइल है जिस जो के यह मैंने फ्लावर्ज जो लगा के बनाया था और एक जो अक्सर जो है चाइनीज एक लकडी का सोफा होता है सेपरेट से बेड रूम पे भी आप लोग रख सकते हैं या अगर बेड रूम में आपका इतना बड़ा नहीं है तो फिर ड्राइंग रूम में भी उसको आप अड़ेस्ट कर सकते हैं तो यह इसके यह मैंने फोर कुशन जो चाइनीज सोफा होता है यह इसके मैंने तियार की हैं और यह इसका जो फैब्रिक था काम था तो मैंने अब एक ही कलर का जो बड़ा सा यह फ्लावर यह तियार करके सेम इसी वे में जिस तरह यह मैंने छोटे फ्लावर्स तियार की है थे तो ये center में ये मैंने बटन ये लगा लिया है तो अगर आप लोगों को भी प्लीस अगर थोड़ी सी भी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा क्यूंकि आपके लाइक से हमें motivation मिलती है और इसी के साथ इजाज़त दे